इस कहानी की शुरुआत 1998 से होती है, जहां पर हमें एक बहुत ही फेमस सीरियल दिखाया जा रहा था। ये पूरा सीरियल चिंपैंजी के ऊपर बेस्ड होता है, जो आने वाले दर्शकों को काफी इंटरटेन करता था। अब इसी तरीके से एक दिन चिंपैंजी के सीरियल की शूटिंग होते रहती है, पर अचानक से वो चिंपैंजी आउट ऑफ कंट्रोल हो गया। चिंपैंजी तो एकदम गुस्सा होकर वहां मौजूद सभी दर्शकों को मारने लगा था। एक बच्चा जिसका नाम रियुक था वो टेबल के नीचे छुपा होता है, लेकिन यहाँ उस खतरनाक चिंपैंजी ने रियुक को देख लिया होता है, पर वो रियुक को कुछ भी नहीं करता क्योंकि वो चिंपैंजी अपने सेंसेस में आ चुका होता है। वो तो रियुक की तरफ अपना हाथ बढ़ा रहा था, पर तभी शिकारी आकर उस चिंपैंजी को ही मार देते हैं और ये सारी घटना रियुक के आंखों के सामने हो रही थी। अब इस बात को कई साल बीत जाते हैं। अब यहाँ हमें ऑजी नाम का एक आदमी दिखाया जा रहा था जो अपने फादर के साथ घोड़ों का अस्तबल चलाता था। एक दिन जब ऑजी अपने फादर के साथ घोड़ों की रखवाली कर रहा होता है, तभी अचानक ऑजी ने नोटिस किया कि आसमान से बहुत सारी चमकती हुई चीजें नीचे आ रही हैं। ये और कुछ नहीं बल्कि सिक्के थे, लेकिन तभी एक सिक्का ऊपर से नीचे गिरते हुए ऑजी के फादर के सर में से आर पार हो गया था, जिससे कि ऑजी काफी ज्यादा घबरा जाता है। इसीलिए वो अपने फादर को तुरंत ही कार में बिठाकर हॉस्पिटल लेकर जाने लगा, पर अब काफी देर हो चुकी थी। ऑजी के फादर बीच रास्ते में ही मारे जाते हैं। ऑजी को तो कुछ समझा ही नहीं था कि आखिर वो सिक्के इतनी तेजी से कहां से आए। अपने फादर के मरने के बाद ऑजी ने उनका बिजनेस संभाल लिया था। अब कुछ महीनों बाद ऑजी अपने एक घोड़े को लेकर शूटिंग पर आया होता है। ऑजी की एक बहन भी थी जिसका नाम लिया होता है, और अब शूटिंग के सारे काम चालू कर दिए जा रहे थे। दरअसल डायरेक्टर्स को अपनी मूवी सीन करने के लिए घोड़े चाहिए थे, इसीलिए उन्होंने ऑजी को कहा क्योंकि उन्हें ट्रेंड घोड़े चाहिए थे। ऑजी अपने घोड़ों को वहीं पर छोड़कर सीन के लिए दूर हट जाता है, पर तभी अचानक ऑजी का घोड़ा एकदम आउट ऑफ कंट्रोल हो गया था। वो तो अपने पैरों से आसपास मौजूद सभी लोगों पर मिट्टी फेंकने लगता है। तब जाकर डायरेक्टर्स को पता चला कि ये घोड़ा तो आउट ऑफ कंट्रोल है और उन्हें सिर्फ ट्रेंड घोड़े चाहिए थे ताकि जैसा सीन रहे वो उस हिसाब से पैनिक ना हो। इन सारी बातों की वजह से ऑजी को दिया हुआ कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो जाता है, जिससे कि ऑजी और उसकी बहन लिया काफी ज्यादा दुखी हो गए थे, क्योंकि ऑजी के फादर इस काम को कई सालों से काफी अच्छे तरीके से करते आ रहे होते हैं और अगर ऑजी अपने इस काम को परफॉर्म नहीं करेगा तब उसके पास खाने के लिए पैसे नहीं मिलेंगे। फिलहाल के लिए ऑजी अपनी बहन को लेकर घर पर आ जाता है। लिया ऑजी के घर पर बहुत कम ही आया करती थी क्योंकि वो तो कई साल पहले शहर में ही रहने चली गई थी। ओजी की बहन लिया उसे बता रही थी कि डायरेक्टर्स तुम्हारे पूरे अस्तबल को ही खरीदना चाहते हैं। लिया का भी यही मानना था कि ओजी को उन्हें अपना पूरा अस्तबल बेच ही देना चाहिए क्योंकि इन सारे बिजनेस में कुछ भी नहीं रखा। लेकिन ओजी ये सारी चीजें बिल्कुल भी नहीं करना चाहता था। अब एक रात लिया ऑजी के घर पर ही रुकने का डिसाइड करती है। लिया तो ड्रिंक्स पीकर थोड़े से मजे कर रही थी, तभी अचानक इलेक्ट्रिसिटी बंद चालू होने लगती है, सारे इलेक्ट्रॉनिक सामान खराब हो चुके थे। लिया ये सारी चीजें देखकर काफी परेशान हो जाती है। ऑजी जो कि बाहर अपने घोड़ों के साथ मौजूद था, उसे आसमान की तरफ कुछ लाइट्स दिखाई देती हैं और तभी आसमान में काफी तेजी से आवाज आती है, जिससे कि ऑजी का एक वाइट घोड़ा वहां से भाग गया था। ऑजी तो अपने घोड़े को ढूंढने के लिए लगातार उसके पीछे चला जाता है, पर तभी अचानक ऑजी को आसमान में कोई चमकती हुई चीज दिखाई दी थी। ये कोई और नहीं बल्कि एक यूएफओ होता है जो कि काफी तेजी से आगे बढ़ रहा था। ऑजी को अपनी आंखों पर विश्वास नहीं होता कि उसने ये क्या देख लिया। यूएफओ के जाने के बाद सारी इलेक्ट्रिसिटी वापस आ गई थी। ऑजी तुरंत अपने घर के पास पहुंचकर लिया को सारी बातें बताता है। लिया भी ऑजी के मुंह से ये बात सुनकर थोड़ी सी शॉक रह गई थी और अब लिया ऑजी को ये बताती है कि अगर वो दोनों मिलकर यूएफओ की फोटोज ले ले तब उन फोटोज को बेचकर वो काफी पैसे कमा सकते थे, क्योंकि यूएफओ दिखना बहुत ही रेयर मोमेंट होता है और अगर हमने एलियंस की भी खोज कर ली तब हम काफी फेमस हो जाएंगे। इसीलिए आसमान में उड़ते हुए यूएफओ को कैप्चर करने के लिए लिया और ऑजी सुपरमार्केट में जाकर कैमराज रिकॉर्डिंग खरीदने लग जाते हैं, क्योंकि उन्हें कैसे भी करके यूएफओ की रिकॉर्डिंग्स निकालनी थी। कैमरा के साथ उनके घर पर एक टेक्नीशियन भी आता है जो कि कैमरास के एंगल को फिट कर रहा था। ऑजी ने उस टेक्नीशियन को बताया कि कैमरास के एंगल ऊपर की तरफ करने हैं। यहाँ टेक्नीशियन थोड़ा सा सोच में पड़ जाता है क्योंकि सारे लोग अपने कैमरा सड़क की तरफ या फिर घर की तरफ लगाते थे, कोई भी कैमरा का एंगल आसमान की तरफ नहीं मोड़ कर रखता था, जिस बात से टेक्नीशियन को थोड़ा सा शक होने लगा। इसीलिए सारे कैमरास फिट करने के बाद उस टेक्नीशियन ने ऐसे सिस्टम लगा दिए होते हैं जिससे कि वो भी अपने ऑफिस में बैठकर इन सारे कैमरास के फुटेजेस देख सके। अब यहाँ ऑजी और लिया लगातार वेट करने लगे थे उन यूएफओ के वापस आने का, जिससे कि वो दोनों कैमरा की मदद से उनकी वीडियोस निकाल सके। कुछ घंटों बाद होता भी ऐसा ही है, आसमान में वो यूएफओ आ गया था जिसकी वजह से सारी इलेक्ट्रिसिटी के सामान बंद हो जाते हैं। वो सारे कैमरेज भी बंद हो चुके थे जो घर के पास लगाए गए थे, यानी कि ऑजी और लिया की इस प्लान पर पानी फिर गया होता है। वो टेक्नीशियन भी अपने ऑफिस में बैठकर ये सारी चीजें देख रहा था। उसे इतना तो कंफर्म हो गया था कि शायद से आसमान में कोई अनोखी चीज मौजूद है जिसे कि ऑजी और लिया कैप्चर करना चाहते हैं। हालांकि एक कैमरा घर के काफी दूर लगाया गया था जो कि चालू होता है, लेकिन उसके लेंस के ऊपर कोई एक कीड़ा आ गया था जिसकी वजह से वीडियोस अच्छी नहीं दिख रही थी। अब अगले दिन वो टेक्नीशियन ऑजी और लिया के पास आकर ये सारी बातें बताता है। टेक्नीशियन समझ गया था कि जरूर आसमान में कोई यूएफओ दिखा है, इसीलिए ऑजी और लिया ये सारी चीजें कर रहे हैं। और अब वो टेक्नीशियन ऑजी और लिया के साथ इस मिशन में लग गया था कि वो कैसे भी करके यूएफओ का पता लगा लें। सारी फुटेजेस को अच्छे से देखने के बाद टेक्नीशियन को पता चल गया था कि आखिर राज क्या है। उसने गौर किया कि आसमान में सभी बादल हिल रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ बादल का एक पोर्शन अपनी जगह पर रुका हुआ है। वो तीनों तुरंत ही समझ जाते हैं कि जरूर ये यूएफओ होगा जो कि अपने आप को छुपाने के लिए बादल के पीछे रुका हुआ है। और अगर यूएफओ के वीडियो उन तीनों ने निकाल लिए तब वो तीनों काफी ज्यादा फेमस भी हो सकते थे।
इसीलिए अब टेक्नीशियन ऑजी और लिया मिलकर इसकी जांच पड़ताल करने लग जाते हैं। वहीं दूसरी तरफ हमें रियूक दिखाया जाता है जो काफी बड़ा हो चुका था। रियूक एक थीम पार्क चलाता था जहां पर वो दर्शकों को इंटरटेन किया करता था। एक दिन इसी तरीके से रियूक अपना बहुत ही बड़ा मैजिक शो दिखाने के लिए बहुत सारे दर्शकों को ग्राउंड पर लेकर आता है। रियूक ने कुछ घोड़ों को अपने से दूर रख दिया था और फिर कुछ ही देर में आसमान से बहुत ही बड़ा जीव नीचे आ जाता है। ये तो वही विशालकाय एलियन था जिसे कि ऑजी और लिया एक यूएफओ समझ रहे थे। रियूक को पहले से ही पता था कि ये एलियन हमेशा यहाँ पर खाने की तलाश में आता है, जो कि इंसानों और जानवरों को खाता था। इसीलिए रियूक हमेशा उस एलियन के लिए दो तीन घोड़े लाता है जिससे कि वो एलियन उन्हें खा ले और साथ ही साथ रियूक इन सारी चीजों को ऐसे दिखा सके कि उसने मैजिक किया है, जिससे कि रियूक की पॉपुलैरिटी काफी बढ़ती जा रही थी। इसी तरीके से एक दिन फिर वो एलियन नीचे आता है घोड़ों को खाने के लिए, लेकिन इस बार पता नहीं क्यों उस बड़े से एलियन ने वहां पर मौजूद सभी दर्शकों और रियूक को अपने अंदर खींचना स्टार्ट कर दिया था। देखते ही देखते वहां मौजूद सारे लोग एलियन के पेट में चले जाते हैं। रियूक और बहुत सारे लोगों की एक ही बार में मृत्यु हो गई थी। अब यहाँ ऑजी जो कि शहर में कुछ सामान लेने आया था, उसे भी आसमान में कोई चीज दिखाई देती है। ऑजी को लग रहा था कि ये शायद से वही यूएफओ होगा, लेकिन जैसे ही वो बड़ी चीज थोड़ा पास आती है तब ये रिवील हुआ कि वो तो वही खतरनाक एलियन है जो ऑजी को खाना चाहता था। लेकिन ऑजी अपनी जान बचाकर कैसे भी एक कबर्ड के अंदर चले जाता है और अब थोड़ी देर में ही वो एलियन निकल गया था आसमान की तरफ। ऑजी ने यहाँ पर अपनी बहन लिया जो कि घर पर मौजूद थी, उसे बताने लगा था कि हम जिस चीज को यूएफओ समझ रहे थे वो और कुछ नहीं बल्कि एक विशालकाय एलियन है। पर तभी अचानक लिया जिस घर में मौजूद थी उसके ऊपर गड़गड़ाहट की आवाज आने लगी थी, यानी कि वो एलियन ठीक लिया के घर के ऊपर होता है। उस एलियन ने जितने भी लोगों को खाया था उसका बाय प्रोडक्ट नीचे गिराता रहता है, क्योंकि वो एलियन सिर्फ और सिर्फ इंसानों का मांस ही डाइजेस्ट कर सकता था। बाकी जो सारा कचरा एलियन ने गलती से निगल लिया होता है वो तो एक साथ नीचे गिरा देता है। लिया और ऑजी का पूरा घर देखते ही देखते खून से रंग चुका था। यही रीजन होता है कि कई महीने पहले ऑजी के फादर की मृत्यु हो चुकी थी, क्योंकि इसी तरीके से शायद एलियन ने आसमान से बाय प्रोडक्ट नीचे गिराए थे जिसमें कि कुछ कॉइन भी शामिल होंगे और उन्हीं में से एक कॉइन ऑजी के फादर की मौत का कारण बना। उस एलियन के जाने के बाद ऑजी, लिया और टेक्नीशियन मिलकर बातें करते रहते हैं कि वो एलियन को कैसे कैप्चर करें, क्योंकि वो एलियन जब भी किसी के पास आता था तब इलेक्ट्रिसिटी से चलने वाले सारे डिवाइसेस बंद हो जाते थे, यानी कि वो सब नॉर्मल कैमरे से एलियन की फोटोज नहीं ले सकते थे। अब इस बात के सॉल्यूशन के लिए वो तीनों वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर के पास चले जाते हैं। इस फोटोग्राफर के पास हाथ से चलने वाला एक कैमरा मौजूद था जो कि विदाउट इलेक्ट्रिसिटी से चलता था। ऑजी, लिया और टेक्नीशियन ने उस फोटोग्राफर से मदद मांगी कि उन्हें आसमान में मौजूद एक खतरनाक एलियन को कैप्चर करना है, पर वो वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर उनकी बातों पर भरोसा नहीं करता। उसे लग रहा था कि ये तीनों उसके साथ मजाक कर रहे हैं, पर जब उस फोटोग्राफर ने टीवी पर न्यूज देखी तब बहुत सारी न्यूज़ चैनल उसी एलियन के बारे में बता रहे थे जिसने कि कई हजार लोगों को अपना निवाला बना लिया था। ये जानकारी मिलने के बाद फोटोग्राफर उनकी मदद करने के लिए रेडी हो जाता है। फोटोग्राफर एकदम खुली जगह पर आकर हाथ से चलने वाले कैमरे को एक्टिवेट कर देता है, जिससे कि अब एलियन के आने के बाद भी वो बंद नहीं होगा। अब तो वो चारों सिर्फ वेट करने लगे थे कि वो एलियन कब आएगा। थोड़ी देर बाद हमें एक बाइक पर सवार एक आदमी दिखाया जाता है जो कि उसी खतरनाक एलियन को फिल्माने आया था, क्योंकि वो एक रिपोर्टर होता है और उसे कैसे भी एलियन की फोटोज लेनी थी। हालांकि लिया उस आदमी को आगे जाने से मना करती है, पर वो आदमी किसी की भी नहीं सुनता और बीच रास्ते पर चला जाता है एलियंस की फोटो लेने के लिए। थोड़ी दूर जाने के बाद उस आदमी की बाइक अचानक से बंद हो जाती है, जिससे कि वो रिपोर्टर अचानक नीचे गिर गया था। दूर से देखने पर ऑजी को ये पता चल गया था कि शायद से वो एलियन उस बाइकर के ऊपर ही मौजूद है। और अब होना क्या था, वो बड़ा सा एलियन रिपोर्टर को अपने अंदर खींचने लगता है। ऑजी और लिया के कहने पर वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर ने लगातार फोटोज लेना स्टार्ट कर दिया था। हालांकि उसने एलियंस की बहुत सारी फोटोज ले ली थी, लेकिन फिर भी वो खतरनाक एलियन को पास से जाकर शूट करना चाहता था, इसीलिए वो बिना कुछ सोचे समझे और नजदीक चला जाता है। लेकिन अब उस एलियन ने वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर को देख लिया था, जिससे कि वो फोटोग्राफर को भी अपने मुंह के अंदर खींचने लगा था। फोटोग्राफर चाह करके भी कुछ भी नहीं कर पाता, वो तो लगातार एलियन के मुंह के अंदर बढ़ता जा रहा था और उसका निवाला बन गया था। उस एलियन के थोड़ी दूर जाने के बाद लिया उस रिपोर्टर का बाइक उठाती है, जो कि अब प्रॉपर तरीके से काम कर रहा था। लिया तुरंत ही उस एलियन से काफी दूर आ जाती है। लिया को कुछ समझ नहीं रहा था कि वो क्या करे, क्योंकि उसका भाई ऑजी भी अभी मुश्किल में होता है। इसीलिए अब लिया ने वहां पर मौजूद एक हॉट एयर बलून को ओपन करके उड़ा दिया था, जिससे कि शायद एलियन का ध्यान भटके और वो उसके तरफ आ सके। होता भी कुछ ऐसा ही है। वो हॉट एयर बलून जैसे ही हवा में गया, उस बड़े और खतरनाक एलियन को लगा कि ये कोई इंसान है, इसीलिए वो तुरंत हॉट एयर बलून के पास चला जाता है, जिससे कि वो खा सके। इन सारी चीजों से ऑजी को मौका मिल जाता है कि वो वहां से भाग सके। और अब देखते ही देखते वो एलियन हॉट एयर बलून को पूरा खाने लगा था, पर बलून के अंदर हीलियम गैस मौजूद होती है। साथ ही साथ वहाँ थोड़ी आग लगी होने की वजह से वो एलियन जैसे ही बलून की गैस में जाता है, वहाँ एक बहुत ही बड़ा ब्लास्ट हो चुका था, जिससे कि एलियन की बॉडी पूरी तरीके से अलग हो जाती है, यानी कि वो एलियन अब मर चुका था। लिया और ऑजी अब काफी सेफ फील कर रहे थे, क्योंकि उन्होंने एलियन की फोटोग्राफ्स तो ले लिए थे, साथ ही साथ एलियन द्वारा बढ़ते हुए बहुत ही बड़े खतरे को खत्म कर दिया। लिया और ऑजी को अपने आगे की लाइफ की अब फिक्र नहीं करनी थी, क्योंकि वो ये सारे फुटेजेस न्यूज चैनल को बेचकर पैसे कमा सकते थे।
लेकिन ये सारी चीजें कोइंसिडेंट नहीं हो सकती, क्योंकि र्यूक जो सालों से इस एलियन को खिलाते आ रहा था वो अचानक इतने सारे मासूम लोगों पर अटैक क्यों कर देता है। यही सेम बात हमें कहानी की शुरुआत में दिखाई गई थी, जब उस चिंपैंजी ने अंत में आकर कई सारे लोगों पर हमला कर दिया था। हालांकि उस चिंपैंजी को ट्रेनिंग दी गई होती है इंसानों के साथ अच्छा व्यवहार करने की, पर एक मोमेंट ऐसा आता है जब जानवर अपने खुद के कंट्रोल में नहीं होते, क्योंकि उन्हें इंसानों के बीच रहने की आदत नहीं होती। इसी तरीके से ऑजी का घोड़ा शूटिंग के टाइम पर परफॉर्म नहीं कर पा रहा था, क्योंकि उसे इंसानों की एडवांस दुनिया की आदत नहीं है। जिसका मतलब ये होता है कि अगर हम इंसान जानवरों को सिर्फ अपने यूज के लिए रखेंगे तब वो एक मोमेंट पर आउट ऑफ कंट्रोल होकर हमें नुकसान पहुंचा सकते थे। इसीलिए जानवरों को कैद करके ना रखने के बजाय उन्हें खुला छोड़ देना चाहिए, जिससे कि वो अपनी लाइफ अपने हिसाब से जी सके। और इसी तरीके से ये इंस्पायरिंग स्टोरी यहीं पर खत्म हो जाती है। सो व्यूवर्स, आपको ये कहानी कैसी लगी comment सेक्शन में बताना भूलना मत। और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन एक परसेंट भी अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।